सही कह रही हैं।
इसी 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 तरह की जो कहानी है वो कल सत्य हिंदी डॉट कॉम वाले जो हैं वो आशुतोष एंड पार्टी वहां पे भी चल रही थी।
हम्म।
उन्होंने यशवंत देशमुख को बुलाया हुआ था, जो सी वोटर वाले हैं उनको बुलाया हुआ था, उनको पकड़ के वो बैठे हुए थे। तो उनका पहला सवाल यही था कि भाई हम भी घूम के आए मध्य प्रदेश में और हमें ये जो है अंडर करंट जो था ये हमें क्यों महसूस नहीं हुआ।
हम्म।
और खुद यशवंत देशमुख ये भी कह रहे थे कि भाई एक बात बताइए कि अगर
<laughs> यशवंत देशमुख को तो खुद को ही नहीं महसूस हुआ।
हाँ, वो खुद ही तो कह रहे थे। उन्होंने ये कहा, यशवंत देशमुख और योगेंद्र यादव ये दोनों कई चैनल पर कल गए, दोनों ये कह रहे थे कि भाई हमें भी महसूस नहीं हुआ कि ये कैसे हुआ और ये तो सुनामी है, मध्य प्रदेश के नतीजों से सब लोग परेशान हैं।
हाँ।
मध्य प्रदेश में लग रहा था सबको कि नेक टू नेक फाइट होगी और हो सकता है कांग्रेस को उसमें एज रहे।
हमारे विश्लेषण में भी यही आया था, नेक टू नेक।
हाँ हाँ हाँ, लेकिन जो एग्जिट पोल है और इनका एक्सिस माई इंडिया वाला सबसे बाद में आया, उसने 164 तक 161 तक सीटें दे दी, जो थोड़ा सा उन्होंने होल्ड करके रात में दिया, थोड़ा सा लेट दिया बाद में। एक्सिस माई इंडिया का दो सर्वे आए उसके इस पे, तो सभी लोग इससे हतप्रभ रह गए कि यार ये मध्य प्रदेश में क्या हो गया। देखिए हतप्रभ तो कायदे से रहना चाहिए लोगों को। राजस्थान में जहां कह रहे थे कि लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी और वहां पे तो शुरुआत में ऐसा लग रहा था बिल्कुल एकदम बराबर चल रहा था मामला, लेकिन जिस तरीके से मध्य प्रदेश में बढ़त आगे जानी शुरू हुई उससे सारे, मेरा मानना है कि सर्वेयर अब तो ये कह सकते हैं कि हाँ हमने जो है ठीक सर्वे किया था और देखिए 160 के पास सीटें आई। लेकिन आप ये बताइए कि मतदान से पहले जितने ओपिनियन पोल आए थे कौन दे रहा था? काउंट नहीं कर रहे थे कहीं मध्य प्रदेश को, तो ये मध्य प्रदेश में क्या होने जा रहा है। और छत्तीसगढ़ की तो खैर अंतिम समय तक किसी को भनक नहीं हुई कि छत्तीसगढ़ में क्या होने जा रहा है। तो ये जो आपने आरफा जी वाली बात कही, तो ये बात कई लोगों ने कही। एक वो पत्रकार है उसमें नीलू व्यास, वो डिबेट कराती है सत्य हिंदी डॉट कॉम में रोजाना, और चार पांच वामपंथी पत्रकारों को रोज बुला लेती हैं। तो वो भी ये कह रही थी कि मैं खुद गई थी और मुझे ये करंट महसूस क्यों नहीं हुआ। तो कल मैंने जब इस पे अपना विश्लेषण किया अपने चैनल पे, तो मेरे मुंह से पता नहीं वो जो फ्लो में एक लाइन निकल जाती है, मैंने कहा कि नीरू जी आपको करंट कहाँ से महसूस होगा, आपकी पत्रकारिता वहीं करंट खत्म हो चुका है। तो मुझे लोगों ने बड़ी बधाई दी कि अरे साहब आपने बड़ा अच्छा कमेंट किया और एपिक आपने कमेंट मारा उसमें। तो ये हकीकत बात है कि कोई इसका अनुमान नहीं लगा पा रहा था कि जो भी हो रहा है। हम और आप भी सब लोग जब चर्चा कर रहे थे तो हम लोग तो छत्तीसगढ़ की तो गिनती कहीं कर ही नहीं रहे थे।
अनएक्सपेक्टेड तो है और जो जिस तरह के गए हैं नतीजे नतीजे आए हैं वो किसी को उम्मीद नहीं थी। देखिए राजस्थान आपका, उसमें हम सोच रहे थे बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, एकदम बहुत बढ़िया मेजोरिटी आएगी। कुछ लोगों ने कहा था, मैं गया था वहाँ जयपुर, तो मेरे एक मित्र हैं उनके साथ भी हमने वीडियो बनाया था, वो कह रहे थे कि साहब ये तो 2013 वाला रिकॉर्ड पार हो जाएगा, ये ये खबरें आ रही हैं। लेकिन फिर अचानक चीजें बदल जाती हैं और बढ़ती बढ़त सीटें वो लगातार जो है वो मार्जिन दोनों का बीच में कम होने लगता है, ये सब चीजें सामने आती हैं। तो अनएक्सपेक्टेड था और इन सब लोगों का तो धड़ाम से गिर जाना बड़ा ही नेचुरल है। पुण्य प्रसून ने तो वीडियो बनाया था जी, आपने देखी होगी क्लिप, बड़ी कल से वो वायरल हो रही है कि कल जो है देश के बदलाव का समाचार आ रहा है। उन्होंने एक दिन पहले एडवांस में <laughs> उन्होंने एक दिन पहले बना दिया कि कल देश के बदलाव की बयार बहेगी और देश में एक बहुत बड़ा बदलाव आप लोगों को देखने को मिलेगा।
हाँ, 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 देखी थी मैंने भी।
और फिर उसके बाद जब उन्होंने कल शाम वीडियो बनाया, वो भी यही कह रहे थे, अपना हाथ ऐसे मलते रह गए, उनका तो अंदाज है ये करने का। वो कहते हुए रह गए कि साहब ये तो लहर है और अपने दम पे मोदी जिस तरीके से चुनाव खींच कर ले गए हैं, तो अनएक्सपेक्टेड था। और सब देखिए इस इसका अब लोगों को ये लगने लगा है कि जब 2019 में मोदी जा रहे थे तो 2018 में ये सारे स्टेट हारे थे बीजेपी ने, और उसके बाद मोदी कहाँ पहुँचे थे। अब इन लोगों को ये भी लग रहा है कि अब तो ये जीत लिए हैं, अब ये क्या करेंगे, इस बात से भी तो ये आशंकित है कि अब 2024 में मोदी क्या करेंगे, क्योंकि इसमें से तो तीन राज्यों की जो जीत है इसका क्रेडिट अभी तक तो मोदी को ही है। कोई फेस नहीं है, किसी को खुली छूट नहीं दे रखी कि अपने छत्रप जैसे इन्होंने कांग्रेस वालों ने खुले छोड़ दिए थे, कमलनाथ कुछ का कुछ कर रहे थे अपनी मर्जी से, अशोक गहलोत तो सचिन पायलट को एडजस्ट करने को तैयार नहीं थे, उनके लोगों को टिकट तक मिलने की नौबत लाले पड़ रहे थे। तो ऐसी स्थिति में सभी का जिसे कहते हैं ना धड़ाम से गिरे नीचे, वो सब उस तरह से धड़ाम से गिरे। हाँ, वो तो जीतने ही थे। सचिन पायलट की अगर चली होती तो लोग कह रहे हैं कि बेटर पोजीशन होती कांग्रेस की, और भी क्लोज फाइट होती। अब तो बहुत पीछे रह गए, तीस बत्तीस सीट पैंतीस सीटों का फासला रह गया। स्टेट ये हारे हैं, उनमें से तीन जगह तो इन्हीं की सरकार थी, आ, मतलब दो जगह तो मेन उसमें थे ही और तीसरी जगह ये बनाने जा रहे थे सरकार। तो वहाँ तो किसी इनके जो चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने कभी नहीं कहा, भूपेश बघेल ने, मैंने नहीं सुना कि कभी कहा हो कि हम जातीय जनगणना कराएँगे। इनके सीएम ही जब इनके तो नेता नहीं मान रहे थे उनकी बात को, इनके पानी नहीं दे रहे थे, ये कुछ मुद्दा बन नहीं पाया और मुझे लगता भी नहीं ये मुद्दा कुछ होगा। और देखिए जो जहां जहां पे ये मुद्दा प्रभावी हो सकता था, आप यकीन मानिए हिंदी बेल्ट में ही इसका प्रभाव सबसे ज्यादा देखने को मिल सकता था। तो हिंदी बेल्ट में कांग्रेस बिल्कुल साफ है, एक टापू बचा हुआ है वो हिमाचल प्रदेश का, बस छोटा सा, वो तो पूरा साफ ही हो गया। और ले दे के अब बिहार है और बिहार में ही ये सब कुछ हो सकता था। जातीय जनगणना को लेकर इतना शोर शराबा भी बिहार में ही संभव था, जातीय जनगणना कराने की जो उतावलापन था वो भी बिहार में ही संभव था। किसी ने नहीं कहा है, किसी भी स्टेट ने कहा। बीजेपी ये कहती रही, बिहार की बीजेपी ये कहती रही कि हम तो इस मुद्दे का कभी हमने विरोध नहीं किया। अमित शाह ने तो वहाँ जाके रैली में कह दिया मुजफ्फरपुर में उन्होंने जो रैली करी उसमें उन्होंने साफ जाके कह दिया अमित शाह ने कि भाई हमने इसका विरोध कहाँ किया, हमारे नेता तो साथ गए थे, जब हम लोग इसकी डिमांड कर रहे थे तो हम लोग तो साथ थे। लेकिन आप ये देखिए ना कि बराबर का ही स्टेट है उत्तर प्रदेश, कोई मांग नहीं कर रहा वहां पे, अखिलेश यादव की कहानी के अलावा और कोई कोई कह ही नहीं रहा है। तो ये मुद्दा बन कहाँ पाया मुद्दा, ये मुद्दा था ही नहीं। और इस देखिए तेलंगाना की जो जीत है, जो एक कहते हैं ना कि वो कंसोलेशन प्राइज जो मिला है कांग्रेस को, आप तो इतना एनालिसिस करते हैं, देखिए वहां की जो जीत है ना वो एंटी इनकम्बेंसी की जीत है। वहां पे बीआरएस को हटाने के लिए वोटर इस बार निकला था और बीजेपी उनका विकल्प बन नहीं पाई, उनके सामने कांग्रेस को वोट दे दिया उन्होंने। हाँ, वो सब बांदी संजय कुमार को हटाना, वो सब चीजें जो इन्होंने की, और टी राजा सिंह वाला जो है वो इतना डिले डिसीजन होना, उन सब में इतने इतने भी ये सब डिसीजन थे, ये तो पता नहीं क्यों।
और मुझे लगता है कि।
और देखिए मैं अभी किसी का एनालिसिस पढ़ रहा था आपसे बात करने से पहले, तो उन्होंने उसमें साफ तौर पर लिखी कि वहां पे जो कांग्रेस ने एक नैरेटिव बनाया कि बीआरएस और बीजेपी का हाथ मिल गया है, तो उन्होंने उनका ये कहना था कि इसका बीआरएस को भले ही नुकसान ना हुआ हो, लेकिन बीजेपी को काफी नुकसान हुआ है इसका, कि ये तो साहब बीआरएस तो इससे मिल गई है और अगर हमें बीआरएस की ही सरकार लानी है, बीजेपी को वोट देंगे, बीआरएस के सहयोग से बीआरएस और बीजेपी मिलकर सरकार बना लेंगे। तो एक मैसेज गलत चला गया बिल्कुल इनके खिलाफ। तभी तो देखिए ना इनके सारे सांसद हार गए वहां, तीन सांसद लड़ रहे थे, तीनों के तीनों हार गए, बांदी संजय कुमार, लक्ष्मण तीनों हार गए। तो उल्टा उल्टा मैसेज चला गया।
वैसे इनका वो
वहां पे तो जो सरकार बनी है तेलंगाना में, तो वहां बीजेपी की तो फाइट हुई नहीं, वहां तो दोनों ही Indi Alliance वाले लड़ गए एक तरह से। भाई बीआरएस भी बीजेपी के खिलाफ अपनी मुहिम चला रहा था कि साहब हम एक एक होंगे, हम एक होंगे, बस वो कांग्रेस से तो उसे दिक्कत थी, वरना तो हैं तो वो सब एंटी बीजेपी फोर्सेज ही जो वहां पे चुनाव एक दूसरे को इसके खिलाफ लड़ रही थी। तो उसमें बीजेपी का तो कुछ लॉस नहीं है, बीजेपी का तो जो भी है उसने तो गेन ही किया है, एक से आठ हो गए, और उन्हें तो 2024 के लिए जो पॉजिटिव साइंस थे वो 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 भी मिल गए हैं वहां से, कि जो चार एमपी जीते थे तो वो चार पांच एमपी उनके इस बार भी जीत सकते हैं। कई नई सीटें उन्होंने इस बार अर्न कर ली हैं जो कभी बीजेपी नहीं जीत पाई। वो, वो इस पे चालू रहेंगे और वो इतने से भी शायद खुश होंगे कि तेलंगाना में सरकार बन गई है, इससे भी वो खुश होंगे। और उन्हें ये लग रहा होगा जरूर कि मैंने जो जातीय जनगणना वाली कहानी वहां पे गाई थी जाके, ये उसी की वजह से सब कुछ हुआ है। तो वो तो अपनी गलतफहमी में उसमें बने रहेंगे। और वो तो देखिए कोई भी उनसे कुछ कह देता है उसी को पकड़ लेते हैं। वो जो पनौती वाली बात उन्होंने कही थी, वो अचानक ही किसी ने जनसभा में उनके सामने खड़े हुए थे, वो जब बोल रहे थे वहां, तो किसी ने कह दिया कि ये मोदी जी गए थे तो भारत मैच हार गया।
और पनौती है किसी ने, तो वहाँ से उन्होंने वो शब्द पकड़ लिया, वो उसी को कहना शुरू कर दिया। वो ये नहीं सोचते कि वो जिस चीज़ को कह रहे हैं उसका रिवर्स उसके इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं, उसका जो असर है वो विपरीत भी पड़ जाता है कई बार। और लोगों को ये लगता है कि यार देखिए भारत की टीम इतना महत्वपूर्ण मैच आ रही है, तो उसमें कि मोदी जी की नहीं, उन्होंने सारे देश की उसकी जो है अपमानजनक टिप्पणी है, तो लोग उसे सेंटिमेंट से जोड़ लेते हैं अपने। राहुल गांधी को उनके जो सलाहकार है ना, वो टैगलाइन उनके लिए बना ही नहीं पा रहे हैं। वो कभी इसकी लपक लेते हैं, कभी उसकी। तो इस बार लगता है कि ये करने वाले हैं, पिछले बार उन्होंने राफेल किया था, अंबानी था, इस बार अडानी, और फिर अभी ये जातीय जनगणना वाला उन्हें पड़ गया। असल में इनके क्या है कि इनके जो सलाहकार है ना, वो सारे के सारे वामपंथी हो गए इस समय।
तो Latest तो कन्हैया कुमार।
हाँ, ये जितने भी वामपंथी हैं इन्होंने सब इन, इन्होंने घेर लिया है इन्हें। और वामपंथियों ने इन्हें यही सलाह दी है कि कांग्रेस जो गर्त में जा रही है उसकी मेन वजह यह है कि कांग्रेस ने कभी जात बिरादरी की राजनीति नहीं की। तो आपको जो वो मंडल वाली पॉलिटिक्स है, जिसे कह रहे हैं कि मंडल टू पार्ट टू कहा जा रहा है इसे जातीय जनगणना को, तो किसी ने इनके कान में फूंक दिया है कि साहब ये, ये आप लाइन पकड़ के रखो, तो वरना राहुल गांधी को कम से कम इतना तो पता ही है कि ये जितनी भी मंडल वाली पार्टियाँ हैं ये सब कांग्रेस के वोट बैंक पे ही खड़ी हुई है, इन्हीं का वोट बैंक काट के ये सब पार्टियाँ बनी है। तो राहुल गांधी को इतना तो कम से कम रियलाइज हो ही गया है। वो ये कोशिश कर रहे हैं कि भाई इसी बहाने से ही चलो कुछ वोट वापस लौटेंगे, कहीं तो कुछ उम्मीद बने, वरना उम्मीद ही कहाँ है, बिल्कुल एकदम अंधेरी सुरंग है।
एक बुद्धि का ही टोटा है।
कल कल खड़गे ने कल खड़गे ने कहा कि हम छह तारीख को वो मीटिंग बुला रहे हैं Indi Alliance की। कल हुआ तो है इसमें, अभिषेक बनर्जी ने कह दिया कि यार तुमने तो सारा अभी जो इनका अभियान था जो Indi Alliance का, तुमने तो कांग्रेस वालों ने तो डिरेल किया है, हम तो नहीं आते इस मीटिंग में, अब तुम किस लिए मीटिंग बुला रहे हो?
हम्म।
जब तो तुम तीन राज्यों के चार राज्यों के चुनाव पाँच लड़ने में व्यस्त हो गए, कभी तुम कर्नाटक के चुनाव में चले जाते हो, जमीन तुम्हारे जमीन पे तुम्हारे पैर टिक नहीं रहे हैं कर्नाटक की जीत के बाद से। तो अभिषेक बनर्जी ने तो मना कर दिया। अभी खड़गे ने कल ही तो कहा कि हम छह तारीख को मीटिंग बुलाने वाले हैं। ऐसी क्या उतावली आ गई कि कल रिजल्ट आया और मीटिंग बुलाने लगे आप? जब इन्हें अगर आप बताइए कि अगर ये इसमें से राजस्थान, मध्य प्रदेश अगर या छत्तीसगढ़ दो स्टेट और जीत गए होते तो क्या मीटिंग बुलाते ये? ये किसी को किसी से बात करने के लिए तैयार ना होते। राहुल गांधी ने तो अरविंद केजरीवाल को मिलने का समय नहीं दिया था। आप बताइए आज तक अरविंद केजरीवाल से फेस टू फेस हुए कभी राहुल गांधी? वो कई महीने तक इंतजार करते रहे, ये विदेश चले गए कर्नाटक के चुनाव के बाद, फिर Indi Alliance की वो पहली बैठक पटना वाली हो गई, केजरीवाल कहते रहा भाई मुझे मिलना है मिलना है, टाइम नहीं दिया। अखिलेश यादव को टाइम नहीं दिया। अखिलेश यादव सीरियस हो गए कि साहब ये हमें गठबंधन में लेंगे, वहाँ वो लिस्ट लेके बैठे हुए हैं, उधर दिग्विजय सिंह ने और कमलनाथ ने सारे टिकट बांट दिए। फिर वो कह रहे हैं अखिलेश यादव के हम तो शून्य आया हमारे लिए तो यहाँ शून्य ही बचा। तो कहाँ इनकी अपनी ज़ुबान पे टिक कहाँ रहे थे? ये तो ज़मीन ज़मीन पे पैर तो इनके अब आएँगे ना। अभी इन्हें पता लगाया कि क्या हकीकत है। जैसे हिंदी पट्टी में पूरी तरह से साफ़ हुए हैं तो अभी इन्हें हकीकत सामने आने लगी है। और तीन चार स्टेट हैं जहाँ पे एडजस्टमेंट होना है और है ही क्या? महाराष्ट्र में, बिहार में, पश्चिम बंगाल में, केरल में और तो कोई स्टेट बचती नहीं है, बाकी सब सेटल्ड है। ये छत्तीसगढ़ में तो ऐसे ही हुआ है, वहाँ पे वो जो महतारी वंदन योजना क्या थी, बीजेपी ने कहा कि हर महिला को हर घर में भले में अगर तीन महिलाएँ हैं तो तीन हज़ार, हर महिला को एक हज़ार मिलेंगे। और बीजेपी वालों ने उसमें क्या किया कि उन्होंने वहाँ पे फार्म भरवाने शुरू भी कर दिए कैंपेन के दौरान कि आप फार्म भर दो, हमारी सरकार आएगी आपको सौ परसेंट मिलेगा। और यही अंडर करंट था जो वहाँ का मेन विश्लेषण निकल के सामने आया छत्तीसगढ़ का, वो यही है कि महिलाओं ने एक तरफा मतदान किया है वहाँ बीजेपी के समर्थन में। और अब ये एक तरह से मैं बताता हूँ आपको कि ये मोदी की जिसे कहते हैं ना एक एक ब्रांड बन गया है, महिलाओं का जो फेथ है उनपे, वो कोई भी योजना हो, ये लाडली बहन योजना, जो भी योजनाएँ ये ला रहे हैं, हर राज्य में अलग अलग नाम है उसके, लेकिन कहीं ना कहीं सभी जगह दे ही रहे हैं कुछ ना कुछ। तो उन उन पे भरोसा कर रहे हैं लोग, क्यों? क्योंकि वो डिलीवर कर रहे हैं, दूसरे स्टेट्स में डिलीवर किया है, उत्तर प्रदेश में किया है, कई जगह डिलीवर करके दिखाया है, तो लोगों का भरोसा बन रहा है। इनकी बात पे कोई भरोसा ही नहीं कर रहा है। ये देखिए कि इनके पास कोई ऐसा, एक कहते हैं ना कि अगर कोई थोड़ा सा ऐसा मास्टरमाइंड टाइप कोई ऐसा आदमी हो, कोई जो चाणक्य नीति अपनाने वाला, राजनीति का जानकार, ये जैसे कि ले दे के ये शरद पवार वगैरह हैं, तो कोई ऐसा नेता भी तो होना चाहिए ना कि आपके पास जो इस उस मोदी की जो विजन है उसकी काट में कुछ निकाल के लाए। ऐसा कोई है भी तो नहीं इनके पास कि कोई कोई रणनीति नहीं बनाएँगे। ये जिस तरीके से आज की स्थिति में आप देखना 2024 तक यही स्थिति चलेंगी और इसी स्थिति में सब चुनाव लड़ जाएँगे। कोई कहीं पे लड़ेगा, कोई कहीं पे लड़ेगा, कोई किसी की सुनेगा, कोई किसी के कई कई जगह ऐसा भी होगा कि कांग्रेस का भी प्रत्याशी खड़ा होगा, सपा का भी खड़ा होगा, बसपा का भी खड़ा होगा, सब जगह यही कहानी होने वाली है हर स्टेट में। सब कोई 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 आसार नजर नहीं आता मुझे तो इनका। और इस बार तो नकुलनाथ भी नहीं बचेंगे। नकुलनाथ के बारे में लोग कहा जा रहा है कि वो नकुलनाथ का प्लान था कि वो धीरेन्द्र शास्त्री को लेके आए अपने प्लेन से, उनके पैर वैर छुए उन्होंने। तो कांग्रेस वाले तो ये कह रहे हैं कि हमें तो इन्होंने ही मरवा दिया, कमलनाथ ने किसी की सुनो नहीं। वो राहुल गांधी ये कह रहे थे कि वो जो सुनील कोनुगोलू है, वो जो वहां पे मैनेज कर रहा था डीके शिव कुमार का चुनाव, तो राहुल गांधी ने कहा कि भाई इसको यहाँ रख लेते हैं, आप इसके हिसाब से मैनेज करा लो।
हम्म। हम्म।
लेकिन कमलनाथ ने बताया जाता है कि उन्हें वहाँ रुकने नहीं दिया एक भी दिन।
कि नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए। और ये जो दोनों प्रभारी बनाए गए थे वहां के, जेपी अग्रवाल दिल्ली वाले और मुकुल वासनिक, इनकी एक दिन सुनी, ये दोनों, इन दोनों ने सरेंडर कर दिया, आके राहुल गांधी से साफ कह दिया कि नहीं साहब, हम ये, हम कमलनाथ के साथ काम नहीं कर सकते। तो वो एक स्ट्रेटेजी होती है ना कि दोनों पार्टियों में बिल्कुल विपरीत चीजें थी। बीजेपी में सारा सब सेंट्रल से कमान हो रहा था, किसी को कोई छूट नहीं थी, चाहे उसमें कितना भी रिस्क हो। उसी रिस्क का नतीजा भी है कि राजस्थान में इतनी कम सीटों पर अटके हैं। शायद यहाँ अगर किसी को छूट दी होती या किसी फेस को आगे बढ़ाया होता तो शायद सीटें यहाँ भी बेहतर पोजीशन में आती। सब अपनी अपना चुनाव लड़ रहे थे तो बीजेपी का मोदी के नाम पर जो वोट मिला वो मिल गया। तो कांग्रेस में उल्टा था इसका, कांग्रेस ने हाईकमान की कोई सुनने के लिए तैयार नहीं था। वहां उन्होंने बाईस एमएलए के टिकट काटे छत्तीसगढ़ में, वो पंद्रह सीटें आ रहे हैं वो उनमें से, भूपेश बघेल जिनके टिकट काटे बाईस में से पंद्रह सीटें हार गए वो। मैं ये नहीं कह रहा कि अगर वो बाईस के बाईस के नहीं कटते तो इसका मतलब ये था कि बहुत साफ था उनके सामने कि उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। वो विधायक अगर लड़े होते तो भी वो सीटें हारते, क्योंकि वहां लोगों में नाराजगी थी। उनके तो आठ या नौ, आठ नौ तो करीब मंत्री हार गए। ये मुझे इसमें अब लगने लगा कई बार जो है ये केशव प्रसाद मौर्य जो है ये बलि का बकरा भी बनने लगे हैं।
लेकिन अब मुझे लगता है कि
ये, ये लोग घुमा फिरा के सबको लगता है कि ये एक दुखती हुई रग है और पार्टी के एक कमजोर कड़ी है, तो लोग बार बार इनको पुश करते हैं। लेकिन यूपी का मामला संजय जी मैं बताऊं आपको बिल्कुल सेटल्ड है और 2014 रिपीट होगा यहाँ पे। 70 प्लस सीटें आने जा रही हैं, बिल्कुल 73 आई थी और 73 से कम बिल्कुल नहीं आएंगी यहाँ पे।
बल्कि और ज़्यादा होगा।
यहाँ पे तो बिल्कुल क्लीन स्वीप होगा यूपी का, तो आप तय मान लीजिए यूपी में कोई चांसेस नहीं है। इवन समाजवादी पार्टी के लोग भी ये कहने लगे हैं कि ये जो अभी सीटें डिम्पल विम्पल की जीती हुई है ये भी जाएंगी सब, बहुत मुश्किल है। पिछली बार तो मुलायम सिंह थे, मुलायम सिंह ने अपनी जीत ली थी सीट, तो इस बार तो हाँ मैनपुरी वाली, तो ये बाईपोल में जीत ली इन्होंने, वरना मुलायम सिंह की सिंपैथी में जीत ली।
मैनपुरी वाली, हम्म।
अब देखना डिम्पल यादव भी आ रहेगी, तो यहाँ चांसेस है नहीं। अखिलेश यादव ने तो छोड़ ही दिया, वो विधानसभा में चले गए, पता नहीं चुनाव लड़ेंगे कि नहीं। तो बिल्कुल क्लीन स्वीप होना है यहाँ पे, और कोई बीजेपी के लिए तो बिल्कुल रास्ता साफ है यहाँ पे। मोदी जी को मैक्सिमम सीटें मिलने वाली हैं यहाँ से।
भी अधिक सीटें बढ़ेंगे।
महाराष्ट्र में ये भी कॉम्बिनेशन सेट हो गया है कि वहां पे उसका टेस्टिंग भी हो गई है कि ये एनसीपी जो अजीत पवार वाला खेमा आया है, ये वोटिंग परसेंटेज बढ़ा रहा है इनके साथ। ये तो टेस्ट हो गया है वहां पे, जो अभी चुनाव हुए थे पीछे पंचायत के जो चुनाव हुए थे उनमें क्लीन स्वीप कर दिया उन्होंने, साफ कर दिया।
जी हाँ।
अब की बार तो सुप्रिया सुले हार रही हैं, जो भी आंकड़े वहां के आ रहे हैं सुप्रिया सुले हार रही हैं बिल्कुल श्योर इस बार, वो भी नहीं बच रही है इस बार। तो फिर बचेगा क्या? महाराष्ट्र, यूपी और बिहार, तीन स्टेट सेटल हो जाएं और उधर से फिर पश्चिम बंगाल थोड़ा सा ताकत लगा देता है। पश्चिम बंगाल में भी चांसेस फिर पुराने बन गए। और देखिए इसमें छत्तीसगढ़ में ये भी आ गया कि ये द्रौपदी मुर्मू वाला दांव भी कामयाब रहा है।
आदिवासी सब जगह बीजेपी को वोट दे रहे हैं, मध्य प्रदेश में भी, राजस्थान में भी, गुजरात में भी दिए हैं इससे पहले, यहाँ भी दे रहे हैं। और उधर तो आदिवासियों का बड़ा महत्वपूर्ण भूमिका होने वाली है। और उधर जो है रणदीप हुड्डा ने मैती लड़की से शादी कर ली है।
हम्म, हम्म, हम्म।
<laughs> तो नॉर्थ ईस्ट में भी जो है कहानी शुरू हो गई है। तो नॉर्थ ईस्ट का मामला सेटल हो गया है, असम पूरी तरह से सेटल हो गया है। और मुझे लगता है कि जैसे कि महाराष्ट्र में होने वाला है, अगर ये बिहार में अपनी ताकत पे लड़ेंगे तो बेहतर पोजीशन में ही आएंगे, कोई खराब पोजीशन बिहार में भी नहीं आने वाली है। तो हिंदी पट्टी पूरी सेटल्ड हो गई है इनकी, राजस्थान से और उधर बिहार तक। तीन, तीन सौ पार है इस बार संजय जी बीजेपी, निश्चित रूप से आप मान लीजिए।
और
हाँ, वो जो मतलब साढ़े तीन सौ पार, सॉरी तीन सौ नहीं साढ़े तीन सौ पार, वो जो पिछली बार थोड़ी बहुत कमी रह गई थी उसे उस, उससे पार है इस बार, साढ़े तीन सौ प्लस है। और जो चार सौ वाला लोग नारा देते हैं तो ये कहीं उसी के बीच में साढ़े तीन सौ चार सौ के बीच में सेटल होने जा रहा है मामला, जो संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही हैं मुझे तो। क्योंकि अब देखिए ये केरल में कांग्रेस भी डाउन जाएगी, मैक्सिमम हो चुका उसका, पंद्रह सीटें आई थी वहां से, वहां भी कुछ ना कुछ उनका, हाँ तो वहां भी डाउन ही जानी है, उससे बेस्ट कुछ होना नहीं है उनका।
हाँ, 15 सीटें लेने।
और चर्चा जो चल रही है वो तो अक्सर मैं तो कहता हूँ, जैसे कि अन्नामलाई कहते हैं कि अगर मोदी जी इस बार किसी साउथ की एक सीट से चुनाव लड़ लें तो साउथ में भी प्रभाव पड़ सकता है इसका। तेलंगाना में तो बहुत ही सुरक्षित रहेंगे, कोई सी भी सीट इनके लिए छोड़ दी जाए तो वहां से लड़ सकते हैं।
हम्म।
और तेलंगाना का मतलब है कि ये उधर आंध्र में भी इसका प्रभाव आएगा और तेलंगाना का सीधा सीधा तमिलनाडु से भी कनेक्ट हो जाता है वहां का, तो पूरे चार पांच स्टेट पे इसका प्रभाव पड़ सकता है निश्चित रूप से। करना चाहिए, दो जगह से लड़ना चाहिए मोदी जी को इस बार, 2014 की तरह करना चाहिए। क्या जरूरत है, जैसे बड़ोदरा से और बना, बनारस से लड़े थे, लड़े इस बार भी, एक सीट छोड़ दें फिर बाद में बनारस वाली छोड़ दें, क्या दिक्कत है। आम आदमी पार्टी का मैंने आपको एक ट्विटर हैंडल बताया था संजय जी, आपका मेहता, वो दारूबाज मेहता, उसके कल के ट्वीट आप देखिए जरा निकाल के, उसने क्या क्या ट्वीट किए हैं।
हम्म।
उन्होंने, उनका ट्वीट आया है कि खड़गे ने Indi Alliance की बैठक बुला ली, अब हार गए तो ये नहीं है याद आ गया है। उसके सारा दिन वो एंटी कांग्रेस ट्वीट करते रहे और लोगों का ये कहना है कि वो जो ट्विटर हैंडल है वो आम आदमी पार्टी का ट्विटर हैंडल है, घोस्ट हैंडल है, और अरविंद केजरीवाल उससे ट्वीट कराते हैं। तो उन्होंने तो साफ कर दिया केजरीवाल के, तो उन्होंने कहा कि अब ये यहाँ चार सीटें मांग रहे थे, हम एक भी सीट नहीं देंगे इनको दिल्ली में, कांग्रेस वाले जहां इनके मुख्यमंत्री हैं ये वहां नहीं जीत पा रहे हैं, हमें मरवाएंगे यहाँ, हम क्यों इन्हें एडजस्ट करेंगे, हम इन्हें पंजाब में भी नहीं करें। तो आम आदमी पार्टी वाला तो खुल के खेलेगा, उसके पास तो बढ़िया मौका है।
आम आदमी पार्टी भी अगर अकेले चुनाव लड़ेगी तो आप ये तय मानिए कि तीन या चार सीटें कम से कम आम आदमी पार्टी जीतेगी वहाँ पे, इससे कम सीटें नहीं जीतेगी। और अंत में वहाँ पे जाके ये अकाली और बीजेपी को साथ आना पड़ेगा, वरना अकालियों का भी कुछ नहीं होने वाला है, उनका भी खाता नहीं खुलने वाला है। सुखबीर सिंह बादल, हरसिमरत कौर बादल, ये भी हारने वाले हैं, उन्हें भी वापस आना पड़ेगा। बीजेपी के वोटों से तो जीते हुए हैं दोनों मिलके, अपने दम पे कहाँ जीते हुए हैं ये। तेरह सीट है, दस तीन का होता था, अब हो सकता है छह सात का हो, आठ पाँच का हो, उस तरह की सेटलमेंट होगा ना। अब दूसरी तरीके से निगोशिएशंस होंगी ना, मैं उस हिसाब से कह रहा हूँ। एक तो एक इन्हें आना पड़ेगा, वरना अकेले में बीजेपी को भी नुकसान है और अकालियों को भी नुकसान है। मोदी जो थे प्रकाश सिंह बादल को मानते थे बहुत, ये हकीकत बात है, वो बहुत मानते थे, उनकी वजह से उस समय सब चीजें नहीं हो पाई।
और हो सकता। हम्म।
तो चीजें चेंज होंगी, जैसे, जैसे महाराष्ट्र में हुआ यहाँ भी चेंज होगा। अब कम सीटें देंगे उनके तो निश्चित रूप से बीजेपी ही एज पर रहेगी, मेन पार्ट मेन वही रहेगी, पिछलग्गू फिर अब अकाली नजर आएँगे वहां पे, बीजेपी नहीं नजर आएगी अगर कम सीटों पे उन्हें लड़ाएगी तो। ख्याल में लोकसभा के चुनाव जब चल रहे होंगे मार्च अप्रैल में, उसी समय राज्यसभा का भी चुनाव हो रहे होंगे, कई सीटें खाली हो रही हैं।
हम्म।
तो, तो, ये तो अभी तो चर्चा यही है कि सोनिया गांधी जा रही हैं राज्यसभा, इस बार नहीं लड़ रही रायबरेली से, यही खबरें आ रही है कि उन्हें कर्नाटक से डी के शिव कुमार ने रिक्वेस्ट की है कि आप यहाँ से चले जाओ, क्योंकि फिर वो हार जाएंगी तो बंगला खाली करना पड़ेगा दस जनपथ वाला।
हम्म।
तो वो पहले से ही
<laughs> कौन सी सीट सेफ है वैसे कर्नाटक में? <laughs>
नहीं, मैं कह रहा हूं कि राज्यसभा से, राज्यसभा में भेजने की बात हो रही है।
राज्यसभा के लिए तो मैंने कहा लोकसभा की सीट वहां भी कोई सेफ नहीं है
हाँ नहीं नहीं, लोकसभा नहीं, गांधी परिवार के लिए कोई सीट इस समय सेफ नहीं है।
पूरे भारत में।
इस इस देश की सबसे सेफ सीट से ही राहुल गांधी इस समय सांसद हैं, वायनाड, उससे सेफ सीट है नहीं कोई। लेफ्ट वाले और मुस्लिम लीग वाले जब तक इनके साथ हैं। अब देखिए लेफ्ट इस बार कैसे होता है Indi Alliance में, ये तो ये तो चैलेंज है इनके सामने, कैसे सेटल करते हैं वहां पे, आ, कैसे करते हैं, फिफ्टी फिफ्टी करते हैं कैसे, वो पंद्रह सीटें हैं, वो पांच सीट पे कैसे मानेंगे?
तो सीरियसली कहाँ लड़े?
अगर उन्हें ये कहने लगे हम जो पंद्रह हैं अपनी विनिंग हमारी सीटिंग जो है हम तो उसे रिटेन करेंगे, बाकी पांच पे आप लड़ लो, तो पांच पे क्या लेफ्ट वाले मानेंगे वहां? ये तो बड़ा सवाल है। और अगली बार तो वहां माहौल बन रहा है इनका, इनके खिलाफ भी, लेफ्ट वालों के खिलाफ भी माहौल खूब बढ़िया बन रहा है वहां। भ्रष्टाचार और जो इतने सारे वहां पे घोटाले और वो सब सामने आ रहे हैं, स्मगलिंग, दुनिया भर के तामझाम, केरला स्टोरी, तो 2026 तक केरल में भी सीन बहुत बदलने वाला है। 2024 में तो वही है ना, कांग्रेस वाले कहेंगे कि हम 15 सीट अपनी रखेंगे, पांच आप लड़ लो, तो फिर कैसे बनेगी वहां?
पिछली बार
तो बात बनेगी ही नहीं। वो तो कहेंगे ना कि हम ज्यादा पे लड़ेंगे, लेफ्ट वाले जिनकी सरकार है वो पांच पे कैसे मान जाएंगे वहां बीस में से? झगड़ा होगा वहां वही।
केवल वहीं टेस्ट होना है और कहीं टेस्ट है ही नहीं इसका, मैं बता रहा हूँ आपको। बिहार वगैरह सब जगह सेटल है, वहीं पे टेस्ट होना है इस Indi Alliance का और कुछ नहीं है।
बंगाल में भी होगा ना टेस्ट।
अरविंद केजरीवाल नहीं छोड़ेगा इनके लिए सीट, आप तय मान लीजिए। अब ये जो तीन राज्यों में हार होगी तो अरविंद केजरीवाल तो छोड़ेगा नहीं। महाराष्ट्र में इनकी कोई चलती नहीं है, बिहार में वहां सब लालू और नीतीश वो सब अपने हिसाब से सेट करेंगे, वहां पे इनका कुछ नहीं होने वाला। तो ले देकर ये दबाव बनाने की स्थिति में कहाँ पे हैं? बस केरल में सब जगह सेकेंडरी और थर्ड पोजीशन पे तो हैं। तमिलनाडु में भी कितना पीछे हैं। तमिलनाडु में कौन इनकी स्टालिन सुन रहा है? उसने तो वीपी सिंह की मूर्ति लगवा दी वहां <laughs> स्टालिन ने। <laughs> तो, तो बताओ अब वीपी सिंह की मूर्ति लगवाने का मतलब तो सीधा गांधी फैमिली को ही जो है बेइज्जत करने वाली बात है ना।
<laughs>
नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।